आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आधे कटे टमाटर की हेल्प से आप अपने चेहरे के दाग धब्बे और झाइयों के निशान जड़ से खत्म कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक पूरा देखें। हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स चेहरे पर दाग धब्बे और झाइयां होने के बहुत से कारण होते हैं, जैसे कि ऑयली स्किन, चेहरे पर बहुत ज्यादा pimples आना, बाहर धूप में रहना और गलत खान पान और साथ ही साथ दवाइयों का सेवन और कमजोरी की वजह से भी चेहरे पर दाग धब्बे आ जाते हैं। चेहरे पर दाग धब्बे आने के और भी बहुत से कारण होते हैं, लेकिन अब आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए। आज का जो घरेलू नुस्खा है, घरेलू होम रेमेडी है, वो आपके चेहरे के दाग धब्बे और झाइयां चाहे कितने भी पुराने हो, चाहे आपकी उम्र कितनी भी कम हो, चाहे आपकी उम्र कितनी भी ज्यादा हो, आपके चेहरे के दाग धब्बे और झाइयां खत्म करके आपके चेहरे को बहुत ज्यादा जवान, सुंदर, ब्राइट और अट्रैक्टिव बना देगा, वो भी सिर्फ सात दिन में। तो वीडियो को देखते रहिए और इस नुस्खे को समझिए। तो शुरू करते हैं इस नुस्खे को। सबसे पहले हमें इस नुस्खे में जो लेना है वो लेना है हमें बाउल, साफ सुथरी कटोरी ले लेनी है आपको और एक स्पून ले लेनी है आपको। उसके बाद जो पहली चीज हम इस नुस्खे में ऐड करेंगे दोस्तों, वो आपको हर घर में 24 घंटे अवेलेबल मिलेगा, वो है दोस्तों आटा। ये देखिए दोस्तों, ये गेहूं का पिसा हुआ आटा है, ये हर घर में 24 घंटे अवेलेबल रहता है। तो ये आपको लेना है एक चम्मच के करीब। ये देखिए दोस्तों, आटे के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं, ये स्किन व्हाइटनिंग का काम करता है। जब भी आप इसे अपने चेहरे पर इसे रब करेंगे तो आपके चेहरे पर जो डेड स्किन होगी और जमा हुआ मैल होगा और जो ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स होंगे उनको ये निकालने में बहुत हेल्प करेगा और स्किन व्हाइटनिंग का काम करेगा। तो आटा हमारी स्किन के लिए बहुत फायदेमंद होता है। उसके बाद जो दूसरी चीज हम इस नुस्खे में ऐड करेंगे दोस्तों, वो है दोस्तों मिल्क। और दोस्तों मिल्क जो अपने चेहरे पर यूज करते हैं वो लोग जानते ही हैं मिल्क कितना अच्छा काम करता है। मिल्क एक मॉइस्चराइजर का काम करता है, साथ ही साथ ही आपकी स्किन को रिपेयर करता है और आपकी स्किन को बहुत ज्यादा ब्राइट बनाने में हेल्प करता है और भी इसके बहुत सारे फायदे होते हैं। तो इसमें हम लेंगे दोस्तों उतना मिल्क कि हमारा एक पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। कम रह जाए या ज्यादा रह जाए बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसके अंदर दो चम्मच मिल्क जो है ऐड कर ले रहा हूं। उसके बाद जो हम अगली चीज इस नुस्खे में ऐड करेंगे वो है दोस्तों टर्मरिक यानी कि हल्दी। और हल्दी भी 24 घंटे हर घर में अवेलेबल रहती है। और हल्दी के अंदर दोस्तों एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके चेहरे पर pimples और छोटे छोटे दाने हो जाते हैं उसको भी ये आने में रोकता है और आपके चेहरे पर जमी हुई गंदगी को ये निकालता है और जो डेड स्किन होती है उसको निकालता है। जो आपके स्किन के अंदर जो बारीक पोर्स होते हैं, जो रोम छिद्र होते हैं, जो हमें दिखाई भी नहीं देते हैं, उनके अंदर जो जमी हुई गंदगी होती है, ऑयल होता है, ब्लैक हेड्स होते हैं, व्हाइट हेड्स होते हैं, उसको निकालने में हल्दी बहुत हेल्प करती है। तो हल्दी बहुत फायदेमंद होती है हमारे लिए। आपने देखा होगा कि शादी ब्याह से पहले दूल्हा दुल्हन को हल्दी का लेप लगाया जाता है ताकि उनकी त्वचा निखर सके। तो हल्दी त्वचा निखारने में भी बहुत हेल्प करती है। तो हल्दी के तो बहुत बहुत फायदे हैं। तो इसमें हम लेंगे इतनी सी हल्दी। ये देखिए दोस्तों, सिर्फ इतनी हल्दी लेनी है, ज्यादा हल्दी नहीं लेनी है। तो इतनी सी हल्दी हम जो है इसमें ऐड कर रहे हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको टोमेटो का यूज कैसे करना है इस नुस्खे में। आप अभी तक सोच रहे होंगे ना कि टोमेटो तो दिखाया ही नहीं है। तो ये देखिए, सबसे पहले इसे मिक्स कर लीजिए।
ये देखिए, एकदम जैसा पेस्ट हम चाहते थे वही पेस्ट बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। जिस तरह का पेस्ट हमें हमारे फेस पर लगाने के लिए चाहिए वही पेस्ट सेम तैयार हो चुका है। उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है हल्दी की। ये देखिए, अब ये लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब आपको कैसे यूज करना है मैं आपको बता देता हूं। आपको क्या करना होगा, आपको जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया, आपको लेना है हाफ टोमेटो। ये देखिए, आधा कटा टमाटर आपको ले लेना है। और टोमेटो के अंदर दोस्तों भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और एसिडिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके चेहरे पर जमी हुई गंदगी और मैल को निकालने में हेल्प करता है। फ्रेंड्स, जब ये सारी चीजें मिलकर आपके चेहरे पर काम करेंगी ना, तो ऐसा मैजिक होगा कि आपका चेहरा बहुत ज्यादा ब्राइट और बेदाग नजर आने लगेगा, यंग नजर आने लगेगा। अब आपको करना क्या होगा, इसको लेना है और इस तरीके से इस पेस्ट के अंदर आपको डिप करना है। ये डिप हो गया, ये देखिए इसके ऊपर लग चुका है। अब आपको क्या करना होगा, अपने फेस पर आपको फ्रेंड्स इस तरीके से इसको लगाना है और अपने फेस पर, पूरे फेस पर इसको रब करते रहना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए सर्कुलर मोशन में, और बीच बीच में आप टोमेटो को स्क्वीज करते रहें ताकि इसका जूस जो है बाहर आने लगे। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। ये थोड़ा सा मैसी नुस्खा है, थोड़ा सा ये फैल जाता है, थोड़ा सा अजीब सा लगता है, लेकिन जब आप अपना फेस धो लेंगे और जब आपको रिजल्ट मिलेगा ना, तो वो तब आप बिल्कुल ही सेटिस्फाई हो जाएंगे कि ये कैसे काम करता है। तो इस तरीके से आपको लेना है और पूरे पांच से सात मिनट तक आपको लगातार पूरे फेस पर आपको मसाज करनी है। आप चाहे तो दो टोमेटो को पीस ले सकते हैं और चेहरे पर, दोनों गाल पर, माथे पर, गर्दन पर भी आप इसको मसाज कर सकते हैं दो टोमेटो की हेल्प से। तो आपको इस तरीके से अपने चेहरे पर जो है मसाज करनी है पांच से सात मिनट। और पांच से सात मिनट मसाज करने के बाद आपको नॉर्मल पानी से अपना फेस धो लेना है। और फेस धोने के बाद पहली ही बार में आप देखेंगे कि आपके चेहरे के दाग धब्बे और झाइयां कितने लाइट हो जाएंगे, चेहरा काफी ब्राइट दिखने लगेगा। और लगातार सात दिन के इस्तेमाल के बाद आपके चेहरे के दाग धब्बे और झाइयां चाहे कितनी भी पुरानी हो, वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी और कभी भी वापस लौटकर जो है नहीं आएंगी। तो फ्रेंड्स, आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें और वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर भी करें। थैंक यू दोस्तों।